पूरे लुधियाने में भैया हल्ला हुआ पड़ा है कि आप ऐसी मूर्ति बना रहे हो इस बार गणेश चतुर्थी पे कि भाई अगर विसर्जन करने जाओगे तो पाँच मिनट में घुल जाएंगी।
बिल्कुल सही सुना सर आपने। ये हम ये पानी भरी है बाल्टी में, इसको हम डाल रहे हैं पानी में।
हम्म हम्म
ये आप 10 मिनट में आपको इसको ये पूरा घुल के मिल जाएगी।
हम्म सिर्फ दस मिनट में।
सिर्फ दस दस मिनट में ये पूरी मूर्ति ये घुल जाएगी।
हम्म अच्छा क्या क्या चीज इसमें इस्तेमाल करते हैं कि ये मिट्टी घुल जाता है?
ये थोड़ी शुद्ध मिट्टी होती है हमारी, शुद्ध मिट्टी होती है, इसको कोई मिलावट नहीं होती है, बस घास फूस होता है इसमें।
हम्म हम्म
ये दिखाने की बात नहीं है, कहने की बात नहीं है, हकीकत है ये हमारा।
अरे ये कैसे हो सकता है भैया?
ये देख देखिए सर, ये सर देखिए ना, पहले सामने दिखा रहा हूँ आपको, यकीन नहीं है सामने दिखा रहा हूँ।
ये कैसे हो सकता है? हाँ।
देखिए मिट्टी का मिट्टी। अच्छा, हम इसीलिए तो अलग है और हमारे डिमांड इतना होता है कि जो हम डिमांड पूरा नहीं कर पाते।
अरे मतलब अ, सारा कोई पेंटिंग में भी कुछ खासियत है आपके?
पेंटिंग में भी अलग होता है हमारा रंग भी जो होता है, जो कलर होता है हम खुद तैयार करते हैं।
जितनी मूर्तियां पड़ी हैं सिर्फ पाँच मिनट में अब विसर्जन के टाइम गल जाएंगी।
बिल्कुल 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 बिल्कुल, पाँच से दस मिनट में आपको दोबारा नहीं मिलेंगे।
अच्छा।
घर में है, बाल्टी है, टप है, उसमें डालिए, ये दस मिनट में घुल जाएंगे बिल्कुल पानी में मिक्स।
और इनके मतलब अ, रेट क्या रहने वाले हैं? क्या रेट?
रेट भी सर, रेट भी पूरा शहर से बिल्कुल चीप रेट, एक सेवा भाव से, क्वालिटी भी एकदम बेहतर, सबसे अलग मिलेगा आपको।
क्वालिटी अच्छा।
कई लोग जो हैं जो मिट्टियों में केमिकल मिक्स करके जो वो यूज कर लेते हैं, दिखाते हैं जो मिट्टी है, लेकिन मिट्टी में केमिकल मिक्स कर देते हैं।
हम्म हम्म
इसके वजह से क्या होता है कि जो मजबूती आ जाती है।
हम्म
हमारे पीस इतनी मजबूत नहीं होती है, लेकिन फिर भी हमने मजबूती का पूरा ध्यान रखते हैं अपने तरीके से, केमिकल के विदाउट।
हम्म हम्म
क्वालिटी में ए वन क्वालिटी देंगे हर चीज़ से, क्वालिटी का, फिनिशिंग का, हर चीज़ का।
हम्म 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 तो भैया गणेश चतुर्थी आ गई है, तो गणेश चतुर्थी में लोग गणपति बाबा को घर में लेकर आएंगे और आज हम एक ऐसी अ, मूर्ति बनाने वाले के यहाँ पहुंचे, श्री राम मूर्ति आर्ट, जो ये पूरे लुधियाने शहर में ये हल्ला किया हुआ है कि ये मूर्ति बनाते हैं जो पाँच मिनट में पूरा मूर्ति जो है वो अ, गल जाता है, पिघल जाता है। और वो लोग कहते हैं कि भाई मूर्ति यहाँ वहाँ बिखरी होती है, तो कई दावा कर रहे हैं कि हमारी मूर्ति भैया कहीं नहीं नजर आएगी। भैया क्या कर रहे हो?
हाँ जी गणेश गणेश पूजा की तैयारी कर रहे हैं।
अरे भैया अभी तो बहुत दूर है।
दूर कहाँ है अब तो हमारे लिए तो दूर ही नहीं है।
हम्म अब मालिक कहाँ है आपके?
हाँ जी। आगे हैं।
अच्छा मालिक आगे वो भी लगे हैं।
हाँ जी वो भी लगे।
अरे भैया मालिक से मिला दो एक बार। मालिक तो कह रहे हैं कि भाई हमारी मूर्ति भाई पाँच मिनट में गल जाती है। भैया मालिक आप ही हैं?
हाँ जी, हाँ जी, रामा पंडित,
क्या नाम है आपका? अच्छा ये कौन सी फर्म कौन सी है आपकी?
श्री राम मूर्ति आर्ट।
अच्छा भैया आपसे थोड़ी सी बात करनी थी, आप दो मिनट दो मिनट टाइम देंगे हमें?
हाँ बिल्कुल सर, बोलिए।
अरे पूरे लुधियाने में भैया हल्ला हुआ पड़ा है कि आप ऐसी मूर्ति बना रहे हो इस बार गणेश चतुर्थी पे कि भाई अगर विसर्जन करने जाओगे तो पाँच मिनट में घुल जाएंगी।
बिल्कुल सही सुना सर आपने।
अरे ऐसा कैसे हो सकता है?
सर आपको हम बिल्कुल अब लाइव दिखा सकते हैं आपको।
अरे भाई ऐसा तो देखें हमने भाई दरियाओं के बाहर पड़े होते हैं मूर्ति, ऐसे कैसे आप कह सकते हो?
नहीं सर, ऐसा नहीं है, मेरे यहाँ तो यही तो खासियत है, इसी लेके तो लोग हमारे पास आते हैं, डिमांड होता है।
अच्छा, तो भैया हम लाइव दिखाओ, हम ऐसे नहीं मानेंगे, क्योंकि हमारे जो जितने दस लाख हमारे प- दस लाख का परिवार है, अगर कोई आपसे मूर्ति ले गया, कुछ ऐसे हो गया तो फिर हमें बोलेंगे ना वो।
हाँ बिल्कुल सर, देखिए
आप दिखाइए लाइव करके, क्योंकि हमने आज तक ऐसा नहीं देखा।
एक ले आ भाई, ले मैं अभी आपको लाइव करके दिखाऊंगा।
हम्म
ये देखिए, ये हमारी मूर्ति बनी हुई है, तैयार है।
हम्म
बेशक हमारा नुकसान होगा, लेकिन हम तसल्ली के लिए, आपकी तसल्ली के लिए ये चीज़ हमें दिखा रहा हूँ आपको।
हम्म हम्म हम्म
ये हम ये पानी भरी है बाल्टी में, इसको हम डाल रहे हैं पानी में।
हम्म हम्म
ये आप दस मिनट में आपको इसको ये पूरा घुल के मिल जाएगी।
हम्म सिर्फ दस मिनट में।
फिर दस, दस मिनट में ये पूरी मूर्ति ये घुल जाएगी।
हम्म
इसकी देखिए, ये तो रंग करा हुआ है, रंग भी हमारा अलग ढंग का होता है, जो नुकसानदायक नहीं होता है, जो हमें मतलब जंगलों से पत्तियां से लेके इस चीज़ के रंग तैयार करते हैं और कूट कूट के रंग तैयार करते हैं, वो है।
हम्म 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 मतलब ये ये घुलना शुरू हो गया अब।
केमिकल का रंग नहीं है हमारे पास। ये घुलना शुरू हो गया, देखिए बुलबुला आना शुरू हो गया, ये घुलना शुरू हो गया।
हम्म हम्म अच्छा, क्या क्या चीज़ इसमें इस्तेमाल करते हैं कि ये मिट्टी घुल जाता है?
ये थोड़ी हम शुद्ध मिट्टी होती है हमारी, शुद्ध मिट्टी होती है, इसको कोई मिलावट नहीं होती है, बस घास फूस होता है इसमें, इसमें कोई केमिकल नहीं होता, एकदम बिल्कुल शुद्धता का ध्यान रखा जाता है बनाने से लेके और एंड तक।
हम्म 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 आजकल तो मूर्ति वाले जो केमिकल यूज़ करते हैं वो भी बहुत खतरनाक होते हैं।
बहुत ज़्यादा खतरनाक केमिकल, हमारा केमिकल का कोई नाम ही नहीं है हमारे पास।
आप कौन सा आप कौन सा केमिकल यूज़ कर रहे हो? हम्म
हम केमिकल शब्द ही हटाते हैं, हटा कर, यूज ही नहीं करते हैं शुरू से ही, कहीं से भी यूज नहीं करते हैं केमिकल, क्योंकि हमें पता है केमिकल करते हैं वो हमें भी प्राकृतिक के लिए नुकसान है और हमें भी नुकसानदायक है।
हम्म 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 हम्म
हम पानी में डालेंगे, नहर में डालेंगे, वो क्या होता है केमिकल वाला, वो इसमें मछलियाँ हैं, चिड़ियाँ हैं, जानवर है, वो खाएगी, वो नुकसान करेगी, मरेगी वो।
हम्म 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 अच्छा, ये कितने साइज़ की मूर्ति है ये?
ये हमारी अठारह इंच की है। ये
हम्म
ये अठारह इंच के बाहर जाने की कहीं ज़रूरत नहीं, अपने घर में बाल्टी टप है उसमें डाल दीजिए, ये दस से पंद्रह मिनट में घुल के बिल्कुल पानी में मिल जाएगा।
हम्म हम्म हम्म
उसके बाद इसको जो है अपना गमले में, फूल की गमले में डाल सकते हैं, वो भी उसके लिए फ़ायदा करेगा, ठीक है।
हम्म हम्म
और कहीं आपको जगह है तो उस पर डाल सकते हैं, क्यारियों में डाल सकते हैं।
हम्म आजकल तो हिंदू धर्म में लोग बहुत ज़्यादा ये कहते हैं कि भाई मूर्तियाँ अ, नदी के किनारे पड़ी हैं, वहीं पे जानवर आ रहा है, वहीं पे लोगों के पैर पड़ रहे हैं, वो मूर्तियाँ गल, गलती नहीं है, तो वो कौन सी मूर्तियाँ होती हैं फिर?
हाँ, वो पीओपी की होती है। लोग मिट्टियों में, कई लोग जो हैं जो मिट्टियों में केमिकल मिक्स करके जो वो यूज कर लेते हैं, दिखाते हैं जो मिट्टी है, लेकिन मिट्टी में केमिकल मिक्स कर देते हैं।
हम्म हम्म
इसके वजह से क्या होता है कि जो मजबूती आ जाती है, हमारे पीस इतनी मजबूत नहीं होती है, लेकिन फिर भी हमने मजबूती का पूरा ध्यान रखते हैं अपने तरीके से, केमिकल के विदाउट।
हम्म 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 अच्छा, अ, लोगों की खास फरमाइश कौन सी होती है?
खास फरमाइश आजकल तो लोगों का सबका डिमांड यही होता है कि जो हमें शुद्ध मिट्टी चाहिए, लेकिन लोग अपना कमाई के चक्कर में होता है क्या, जो अपना मतलब केमिकल मिक्स करते हैं, लेकिन हमारे पास साफ सारा कुछ आपको लाइव दिखाएंगे, सारा कुछ होगा जो हमें बिल्कुल हर चीज़ में शुद्धता जो भी होगा।
हम्म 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 हम्म
हमारे मिक्सिंग मिक्स करना भी होता है, घास फूस मिक्स होता है।
फिर तो ये हाँ हम्म फिर तो ये मूर्तियां महंगी भी बहुत होंगी आपके पास तो।
हमारे पास घास भी पड़े होते हैं, देखिए यही चीज़ मिक्स होता है हमारा। नहीं सर, इतना भी महंगा नहीं होता है, बाकियों से हमारी कॉस्ट बिल्कुल मार्केट से कम ही होएगा, क्योंकि हमने इस पर ज़्यादा मार्जिन रखते नहीं, हम लेबर कॉस्ट रखते हैं, मटेरियल बस, अपना कोई मार्जिन नहीं होता है, थोड़ा बहुत मार्जिन होता है, एक पीस पे सौ पचास मार्जिन होता है बस।
हम्म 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 मतलब लुधियाना भर से सबसे अच्छी क्वालिटी भी दे रहे हो और अच्छी रेट लिस्ट भी आपकी है।
सबसे सस्ती अच्छी क्वालिटी, बिल्कुल जी, बिल्कुल बिल्कुल रेट में बिल्कुल चीप रेट होता है हमारा।
हम्म हम्म हम्म
एक सेवा भाव मान के चलिए, एक सेवा भाव, क्वालिटी का पूरा ध्यान, क्वालिटी में ए वन क्वालिटी देंगे हर चीज़ से, क्वालिटी का, फिनिशिंग का, हर चीज़ का।
हम्म और क्वालिटी का कितना ध्यान रखते हैं? हम्म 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 हम्म
आप अगर जैसा चाहिए आपको मतलब फोटो ले आइए, आपको फोटो से कॉपी करके हम देंगे चीज़ को।
ਹੂੰ ਹੂੰ ਮਤਲਬ ਲਾਈਵ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਰਹੀਓ ਕਿ 5 7 10 ਮਿੰਟ ਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਇਹ ਮਿੱਟੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹ ਘੁਲ ਜਾਏਗੀ ਤੇ ਸਾਰਾ ਪਾਣੀ ਤਾਂ ਆਪ ਲੱਗੇ ਆਹ ਦੇਖੋ ਮਿੱਟੀ ਘੁਲਣੀ, ਉਹ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਜੀ, ਕੀ ਬਾਤ।
ये देखो जी, घुल गई ना, ये देखो हमारा मिक्स है, इसमें मिट्टी में मिक्स है, ये देखिए घास फूस, कोई केमिकल नहीं।
ਹੂੰ ਹੂੰ ਹੂੰ
ये देखिए अपना कितना मिनट हुआ, दो चार मिनट हुआ, अपना घुल गया ये सारा, ये पूरा घुल गया।
हम्म हम्म क्या बात है जी, अभी तो पाँच मिनट भी नहीं हुआ मेरे ख्याल से।
ये हाँ, ये देखिए ये पूरा घुल गया, कोई इसमें केमिकल नहीं होता है, कोई नहीं होता है, जो भी होता है अपने पास घास फूस का काम होता है।
हम्म मतलब कोई भी नुकसान नहीं है किसी जानवर को, किसी के
कहीं से भी किसी ना जानवर, ना कोई कीड़े मकोड़े, ना कोई पक्षी, कोई मछली, किसी चीज़ का नहीं है नुकसान, नहीं कहीं से नहीं।
हम्म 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 हम्म
ये तो हम कहते हैं कि जिसको अपना घर में पूजा करके जो भी करके इसको करने के बाद, बाद अपना घर में गमला जो होता है, जो हम फूल लगाते हैं, कोई पौधा लगाते हैं, उसमें डाल दीजिए, ये उसके लिए फायदेदायक है।
हम्म हम्म मतलब ये भी जरूरी नहीं है कि आपको अब कहीं सतलुज के दरिया पे जाना पड़ेगा, कोई नदी में जाना पड़ेगा, कहीं जाना पड़ेगा, आप घर पे ही ये कर सकते हो।
हाँ, घर पे कर सकते हैं, कहीं जाने की जरूरत नहीं है।
हम्म और उसके साथ शुद्धता भी रहेगी और अपने हाथ से विसर्जन करेंगे।
शुद्धता अपने हाथ से भी विसर्जन करेंगे और कहीं पैरों में नहीं, इनकी जो मिट्टियां जो घुल के हो जाएगी पानी के साथ मिक्स हो जाएगी, और उस पानी को हमने डाल देना है गमले में, क्यारियों में, जो हमारा पौधा लगा होता है उसके लिए फायदादायक होगा, फायदे के लिए होगा।
हम्म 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 ਹੂੰ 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 ਤੇ ਬਾਈ 5 ਮਿੰਟ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਆ ਤਾਂ ਮੂਰਤੀ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਦਿਖਾ ਕੇ ਦੇਖੋ ਲਾਈਵ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਉੱਥੇ ਹੀ ਖੜੇ ਆ, ਉੱਥੇ ਹੀ ਇੰਟਰਵਿਊ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਲਾਈਵ। ਤਾਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹੀ ਕਹੂੰਗਾ ਕਿ ਇਸ ਵਾਰ ਗਣੇਸ਼ ਚਤੁਰਥੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਲੋਕ ਪੀਓਪੀ ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਾਲੀਆਂ ਮੂਰਤੀਆਂ ਸਸਤਾ ਦੇਖ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਖਰੀਦ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਇਸ ਵਾਰ ਇਹ ਗਲਤੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨਗੇ। ਆਹ ਦੇਖੋ ਬਿਲਕੁਲ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਕਸ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ। ਹੂੰ
हाँ, देखो ये साथ के साथ रंग भी मिक्स हो रहे हैं, सारा भी रंग भी खत्म हो रहे हैं, हमारा को रंग भी कोई अलग नहीं हो रहा है, ये पानी के साथ रंग भी घुल जाना है सारा कुछ, ये किसी चीज़ के लिए नुकसान नहीं होएगा, कहीं से भी कोई चीज़ नुकसान नहीं होगा।
ਹੂੰ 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 मतलब जो कहते हैं कि भाई बेअदबी हो गई हमारे हिंदू धर्म के देवी देवता जो हैं वो इधर किनारे पे हैं उधर किनारे पे हैं।
नहीं, यही तो खासियत है हमारा, यही अलग चीज़ है, यही चीज़ से हम अलग हैं।
हम्म।
एक स्पेशल यही चीज़ के लिए हम अलग हैं कि जो हमें हर चीज़ का ध्यान रखना होता है, प्रकृति से लेके और जो फिलहाल के लिए जो भी होता है उसके लिए हर चीज़ के लिए यही चीज़ हमारा एक विशेषता है।
हाँ। हम्म। हम्म। अच्छा, इस बार गणेश चतुर्थी आ रही है, गणेश चतुर्थी को लेकर आपका ब- क्या मतलब अ, नवा क्या बना रहे हैं इस बार?
नवा होता है कि जो यही मिट्टी जो हम शुद्ध मिट्टी से हम तैयार करते हैं, जो देखिए हमारे पास मिट्टी भी पड़े हुए हैं, ये इस मिट्टी को हमने यूज करते हैं, शुद्ध मिट्टी होता है हमारे पास।
हम्म। हम्म। हम्म।
शुद्धता का एक पूरा प्रॉपर ध्यान रखा जाता है।
हम्म।
हमें बनाने में भी जो कोई बेकदरी नहीं होती है, हम बनाते भी हैं बिल्कुल जो अपना धर्म के अनुसार से हम बनाते भी हैं।
हम्म।
हम भी मतलब सनातन धर्म का मानने वाले हैं हम भी, और उसी तरीके से हम यूज करते हैं।
हम्म। हम्म। तो मतलब इस बार गणेश चतुर्थी पर लोग इस तरह की मूर्ति लें, चाहे आपके पास से ले कहीं से भी ले, ताकि कि बेअदबी वाला काम जो है वो हो ही ना।
हाँ, कहीं से भी
नदी हाँ।
बिल्कुल इस चीज़ को ध्यान रखें, जो लोग ले रहे हैं इस चीज़ को ध्यान रखें कि जो कई लोग फ्रॉड भी करते हैं, मिट्टी को कह के कह देते हैं मिट्टी है, लेकिन उसमें केमिकल मिक्स कर लेते हैं वो लोग।
हम्म। हम्म। हम्म।
उस चीज़ का खास करके ध्यान रखें लोग।
परमात्मा के साथ भी इस तरह का करते लोग।
करते हैं जी, बिजनेस है, बिजनेस के लिए लोग बहुत कुछ कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
हाँ, कह देते हैं कई जो सबसे खतरनाक तो पीओपी है, जो पीओपी इतना नुकसान होता है, जिसमें कास्टिक होता है, केमिकल होता है, वो जब ये पानी में जाता है उसके लिए मछली के लिए कोई भी कीड़े मकोड़े हैं उसमें जो भी जानवर रहते हैं पानी में वो सब के लिए नुकसानदायक है।
हम्म। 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 हम्म।
और एक तो एक जो पैरों में हर टाइम वो आता रहता है, वो तो इतना जल्दी घुलता ही नहीं है, कभी नहीं घुलता है, रुलता रहता है पानी में, किनारे में आके लग गया, पैरों में आता रहता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक तरफ हम पूजा करते हैं उनकी सेवा भाव से श्रद्धा से पूजा करते हैं, बाद में जाके जल प्रवाह करते हैं तो नहर में जाके दरिया में जाके वो सारा रुलता रहता है।
हाँ।
ये देखिए हमारा पानी में साथ में एक देखिए घुल गया मिट्टी, ये देखिए, ये दिखाने की बात नहीं है, कहने की बात नहीं है, हकीकत है ये हमारा।
अरे ये कैसे हो सकता है भैया, ये कैसे हो सकता है?
ये देखिए, ये देखिए सर, ये सर देखिए ना, पहले सामने दिखा रहा हूँ आपको, यकीन नहीं है सामने दिखा रहा हूँ।
हाँ।
देखिए मिट्टी का मिट्टी,
अच्छा, मतलब क्या मिलाते हैं इसमें कि भाई पाँच मिनट में?
कुछ नहीं सर, कुछ नहीं, घास फूस, सिर्फ घास फूस मिलाते हैं, केमिकल तो नाम ही नहीं है हमारे यहाँ।
अच्छा। हाँ। हाँ।
बिल्कुल जी।
अरे लोग तो पीओपी वाली बना देते हैं वो।
पीओपी सर, पीओपी वाली बनाते हैं, यही तो नुकसान करते हैं लोग, प्रकृति को नुकसान पहुंचाते हैं, तभी तो प्रकृति को नुकसान, हम इसीलिए तो अलग हैं और हमारे डिमांड इतना होता है कि जो हम डिमांड पूरा नहीं कर पाते हैं।
अच्छा। अरे लुधियाने शहर में भैया आपके नाम की तो हल्ला हो, मतलब चर्चा हुई पड़ी है कि भाई वहीं से मूर्ति लेके आएंगे इस बार तो।
बिल्कुल सर, बिल्कुल सुना है आपने, ऐसा ही है, हम खुद नहीं डिमांड पूरा कर पाते हैं।
हाँ। हाँ। हाँ।
बिल्कुल, हाँ जी।
अच्छा। अच्छा, मतलब चतुर्थ यानी गणेश चतुर्थी की कैसी तैयारियां कर रहे हैं फिर?
बहुत ज़्यादा तेज़ी से चल रहा है, अब बस टाइम एंड पे आ रहा है हमारा, सारा तैयारी चल रही है अब, और पेंटिंग का काम शुरू है, पेंटिंग हो रहा है।
हाँ। हाँ। अच्छा, मतलब अ, सारा कुछ पेंटिंग में भी कुछ खासियत है आपके?
हाँ जी, पेंटिंग में भी अलग होता है हमारा रंग भी जो होता है, जो कलर होता है हम खुद तैयार करते हैं।
अच्छा, तो भैया हम तो पूरा देख के जाएंगे भी, तभी हम कहेंगे भी कोई आपके यहाँ आके मूर्ति ले और इस बार गणपति बाबा जो घर पे विराजमान कराएं, तो भैया इस बार मतलब विधि विधान से सारा कुछ उस तरह कराएं।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल सर, हम दिखाएँगे आपको, बिल्कुल दिखाएँगे। सर बिल्कुल देखिए, आपके पास, आपके सामने पड़ा है बिल्कुल।
हम्म हम्म।
ये व्हाइट जो रंग है, ये भी हमारा व्हाइट रंग है, ये मिट्टी वाली व्हाइट रंग है।
अच्छा,
इसको भी हम पानी में डालते हैं, ये घुलता है बस।
मतलब ये जितनी मूर्तियां पड़ी हैं सिर्फ पांच मिनट में अब विसर्जन के टाइम गल जाएंगी।
बिल्कुल जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, पाँच से दस मिनट में आपको दोबारा नहीं मिलेंगे इतना।
अच्छा, तो भैया ऐसा ऐसा सोचा कैसे, मतलब आपने कैसे सोचा कि भैया ऐसा बनाना चाहिए?
सर सबसे बड़ी बात है सर, हम नहर में और कहीं पे तालाब में जाने की जरूरत क्या है?
हाँ हाँ।
हम घर में क्यों नहीं करें जल प्रवाह? जल घर में क्यों विसर्जन नहीं करें?
अच्छा,
टब में डाल देते हैं, बाल्टी में डाल देते हैं, पानी भर लेंगे उसमें डाल देंगे, दस मिनट में ये हमारा घुल जाएगा।
हाँ हाँ। तो मतलब जो लोग बड़ी बड़ी गाड़ियां करके गणपति बाबा या फिर अ, नवरात्रों में जाते थे नहरों में, सतलुज में, उनको जाने की जरूरत नहीं है अब, अगर घर के आसपास कोई अच्छी जगह अ, है तो।
कोई जरूरत नहीं है सर। हाँ, कोई अच्छी जगह कहीं जाने की जरूरत नहीं है।
हाँ।
आप घर के आसपास अपने हाथों से विसर्जन कीजिए और वो भी विधि विधान से, कहीं बेकदरी नहीं होगी।
अच्छा। अच्छा।
आपके घर में अगर ये पानी में डालिए, घर में है, बाल्टी है, टप है, उसमें डालिए, ये दस मिनट में घुल जाएंगे बिल्कुल पानी में मिक्स।
हाँ, बिल्कुल मिट्टी जैसा जैसे आपने शुरू किया था वैसा हो जाएगा।
बिल्कुल वैसा हो जाएगा।
और जो
बाद में उस पानी को कहीं गमले में, अपने घर में, सबके घर में गमले होते हैं, गमले में डालिए, क्यारियों में डालिए, जरूरत ही नहीं है कहीं बाहर, पैरों में कभी नहीं आएगा वो।
हाँ, वाह जी वाह जी।
बिल्कुल जी।
तो भैया पेंट में कैसे कर रहे हैं? पेंट भी
पेंट में देखिए सर, पेंट भी हमारा सबसे अलग होता है, उसमें भी कोई केमिकल नहीं होता, ये देसी पेंट होता है, सारा देसी पेंट।
वो कैसे? अच्छा, अरे लोगों ने तो ये भी कहा कि भैया ये तो पेंट भी आप तैयार करते हैं।
बिल्कुल जी। हाँ बिल्कुल जी, बिल्कुल आपने सुना।
हाँ
हमने तो बस जंगलों से करते हैं, घास फूसों से, पेड़ के छालों से, इससे तैयार करते हैं रंग।
हाँ, अच्छा, तो भैया लुधियाने में कहाँ कहाँ जा रही हैं आपकी मूर्तियां फिर इस बार?
मूर्तियां तो काफी जगह जा रही है, हर जगह मूर्तियां हैं जो बड़े बड़े पंडालों में जा रही है, सारा हमारा ऑर्डर से बनता है।
हाँ हाँ,
बाकी और देखिए, ये देखिए सारा, और देखिए सारा,
अच्छा, और भी है। तो भैया और भी है इस बार गणेश चतुर्थी की तैयारी जो है जोरों शोरों पे है।
देखिए सर, ये सारा तैयारी है, सारा ऑर्डर का माल है, सारा ये बुकिंग माल है, सबने जाना है, एक से दो दिन में सारा माल निकल जाना है यहाँ से।
ये वो कलाकार है। अच्छा अच्छा, ये मतलब ये सारे ऑर्डर पे बना रखे हैं आपने?
बिल्कुल जी, सारा ऑर्डर पे है।
अच्छा
बिल्कुल, हमारे पास ऑर्डर पूरा ही नहीं होता है, हम खुद नहीं मना कर देते हैं जो ऑर्डर हमारे पास पूरा नहीं हो पाता है।
अच्छा अच्छा, मतलब कौन कौन सी साइज की मूर्तियां बना रहे हैं फिर आप?
हमारे पास मतलब छः इंच से लेके, ठीक है, दो फीट, पाँच फीट, दस फीट तक मूर्तियां बनती हैं।
हाँ, अच्छा, मतलब कौन कौन से देवी देवता की मूर्ति बनाते हैं आप?
बिल्कुल जी, जो मर्जी चाहिए आप जो ऑर्डर कीजिएगा, जो भी काम होगा हमारा ऑर्डर से होता है, हम बना के कोई चीज़ नहीं रखते हैं।
हम्म हम्म, अच्छा,
जैसा भी काम चाहिए आपको ऑर्डर देना पड़ेगा पहले,
और कोई कहे कि भैया मुझे इस डिजाइन का चाहिए, उसके लिए?
उसके लिए आपको हमें फोटो दिखाना होगा, जो आप फोटो दिखाइएगा वही चीज़ मिलेगा।
अच्छा, तो भैया अब गणेश चतुर्थी को लेके कितने ऑर्डर आ गए हैं आपके पास?
बिल्कुल सर, काफ़ी सारा है, सारा आप देख ही रहे हैं, पूरा जगह अंदर बाहर पूरा भरा पड़ा है, हमारे पास जगह नहीं है रखने का।
हाँ हाँ, अच्छा
ऑर्डर अभी भी आ रहा है, हम मना कर रहे हैं, हमारे पास टाइम नहीं है।
अच्छा अच्छा, तो फिर भी अब जब लोग मांगेंगे तो तो बनाना पड़ेगा।
बिल्कुल सर। नहीं सर, तो बनाना कहने से नहीं होता है ना, ऑर्डर लेने से नहीं होएगा ना, हमारे पास अब टाइम नहीं है ना।
हाँ हाँ,
हाँ, फिर भी अगर ज़्यादा है, कोई इतना मजबूरी है तो फिर एक आधा कोशिश करेंगे बनाने को, बन जाएंगे।
अच्छा, तो मतलब भैया पूरे लुधियाने शहर में सबसे अलग काम कर रहे हैं आप।
बिल्कुल जी सर, बिल्कुल अलग, शुद्ध मिट्टी का और शुद्धता का प्रॉपर ध्यान रखा जाता है हमारे यहाँ।
हाँ। हम्म। हम्म। अच्छा, जो हिंदू धर्म में विधि विधान होता है उसके हिसाब से बनाते हैं आप?
बिल्कुल सर, बिल्कुल सर। हमने बस पहले इसको जो मिट्टी तैयार करते हैं इसमें थोड़ा बहुत हम प्रॉपर पूरा तो यूज नहीं कर पाते हैं, लेकिन थोड़ा बहुत हम गंगा जल का भी यूज करते हैं।
हम्म। अच्छा, और गंगा जल का क्यों यूज करते हैं आप?
बिल्कुल सर। सर शुद्धता के लिए हम हर चीज़ में डालते हैं।
अच्छा। अच्छा।
ये तो हमारा सनातन धर्म का जो परंपरा है ना, जो किसी चीज़ में शुभ काम के लिए अगर करने जाते हैं तो मैं गंगा जल की यूज कर, करा जाता है।
हाँ। हाँ।
तो उसके लिए हम इसमें प्रॉपर पूरा तो हम नहीं कह सकते हैं, लेकिन कुछ परसेंट डालते हैं इसमें गंगा जल मिट्टियों में।
तो भैया लग रहा है कि आप भी हिंदू धर्म से हो, सनातन धर्म को प्यार करते हो।
बिल्कुल सर, बिल्कुल सर, हिंदू है, सनातनी है तो धर्म करेंगे ही।
हम्म। हम्म। अच्छा।
बिल्कुल जी, अपना धर्म क्यों छोड़ दें
हम्म। तो भैया और भी कोई काम करते हो क्या इसके साथ, मतलब कि मूर्तियां कहीं मंदिर वगैरह?
सर? इसके अलावा एक हाँ, मिट्टी मिट्टी के अलावा हमारे यहाँ फाइबर का काम भी होता है, सीमेंट का भी काम होता है।
हम्म।
जो भी काम होता है ऑर्डर से होता है।
हम्म।
आपने डिजाइन दिखाना है, जो भी चाहिए, जैसा भी मूर्ति हो, कोई डिजाइन हो, जो भी है आपने ऑर्डर करना है, वो चीज़ आपको बन के तैयार मिलेगी।
हम्म। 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 मंदिरों में काम।
मंदिरों
अच्छा, मंदिर वगैरह में सुना है कि काम भी करते हैं, पूरा मंदिर तैयार कर देते हैं।
जी सर, मंदिर का भी पूरा मंदिर का एक से एक मंदिर मिलेगा, जैसा डिजाइन दिखाइए वो चीज़ मिलकर बन के तैयार होगा।
अच्छा।
जैसा मर्जी है, जहाँ का भी डिजाइन होगा, फॉरेन का हो, जहाँ मर्जी का डिजाइन हो वो।
अच्छा, कहाँ कहाँ काम करके आए फिर आज तक?
सर हमने काम बहुत जगह किए हैं।
हम्म।
अम्बाला काम अभी पूरा करके आए हैं, उसके बाद जलंधर काम चल रहा है, लुधियाना तो तकरीबन तकरीबन नब्बे परसेंट मंदिरों में हमसे ही काम होता है, हम ही करते हैं लगभग।
हम्म। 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 अच्छा, सारी मंदिरों का काम जो अभी कोई दो चार मंदिर जो हमारे दर्शक जानते हो उसमें से कोई मंदिर हो?
बिल्कुल बिल्कुल। गीता सबसे पहले तो आप गीता मंदिर का पता होगा, पखोवाल रोड पे।
हाँ जी, हाँ जी, पखोवाल रोड पे जो है वहां पे भी आप करते हैं काम?
बिल्कुल सर, सर उस मंदिर में भी अभी तक जितना काम हुआ है उसमें पचानवे परसेंट काम हमारे हाथ का किया हुआ है।
अभी हाल ही में।
और हाल ही में अभी जो लक्ष्मी नारायण की मूर्ति स्थापना हुई है उसमें भी हमारा ही काम है।
हम्म। अच्छा।
उसके बाद वहाँ पे हर साल नवरात्रे पे दुर्गा का स्वरूप हम अलग अलग ढंग के दिखाते हैं।
हम्म। अच्छा।
कई बार शंख सिपियाँ की दिखाए, एक बारी जौ का दिखाए, मखाने का दिखाए, लौंग इलायची का, और मतलब तरह तरह का अलग रूप में हमने वहाँ पे हर साल गीता मंदिर में यूज करते हैं, उनको दिखाने का कोशिश करते हैं हम।
हम्म। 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 अच्छा, मिट्टी कौन सी यूज करते हैं आप?
मिट्टी बिल्कुल चिकनी मिट्टी होती है हमारी, बिल्कुल चिकनी मिट्टी होती है, शुद्ध मिट्टी जो पानी के साथ घुल जाए।
हाँ। अच्छा,
बिल्कुल बिल्कुल जी, इसमें कोई केमिकल नहीं, कोई इसमें मिक्स करना होता है मजबूती के लिए तो हमने घास फूस मिक्स मिक्स करते हैं।
भूल जाइए। अच्छा, हमारे दर्शक ये कह रहे हैं कि मतलब दो चार वो हमें अ, मूर्तियां दिखा दो जो इस बार हम गणेश चतुर्थी पे लेके जाएं, मतलब कौन कौन सी बना के रखी है अभी आपने?
हम्म। सर देखिए आपके सामने पड़े है कुछ जो ऑर्डर का पीस है, जो जाने वाला है पीस, ये देखिए तैयार पड़ी है, ये सब जाने वाला है।
हाँ। हम्म। हम्म। क्या साइज है ये?
ये साढ़े तीन फीट का पीस है, ये ढाई फीट का पीस है, ये चार फीट का है।
हाँ। हम्म। अच्छा।
बाकी देखिए छोटे छोटे दो फीट, अठारह इंची, एक फीट, मतलब हर साइज का पीस पड़ा हुआ है अपने पास।
हम्म। हम्म। अच्छा, सबसे ज्यादा डिमांड कौन सी, किस साइज का है?
ज़्यादा तो है दो फीट से नीचे नीचे का है, जो लोग घरों में जो पर्सनल पूजा करते हैं उनके लिए दो फीट का ज़्यादा है, डेढ़ फीट, दो फीट, एक फीट का ये ज़्यादा डिमांड होता है।
हम्म। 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 अच्छा, इस बार इस बार लोग कह रहे हैं कि भैया हमें हमें इसी तरह की मूर्ति बना के देना, इसी मिट्टी वाली, कि भाई हमारा कभी भी हमारे देवी देवता नहरों के पास ना पड़े नजर आए।
बड़ी मूर्तियों के लिए जब मर्जी आइए सर, हमारे पास स्पेशली मिलेगा आपको, हट के मिलेगा, शहर से पूरा हट के मिलेगा आपको।
हम्म। हम्म। और इनके मतलब रेट क्या रहने वाले हैं अभी, क्या रेट?
रेट भी सर, रेट भी पूरा शहर से बिल्कुल चीप रेट, बिल्कुल चीप रेट, एक सेवा भाव से, क्वालिटी भी एकदम बेहतर, सबसे अलग मिलेगा आपको।
हम्म। हम्म। और क्वालिटी क्वालिटी हम्म। अच्छा अच्छा, किसी ने अगर लेनी हो कि मूर्तियां भाई, जो मैं फिर कह रहा हूं, जो मूर्तियां विसर्जन करते करने के बाद पाँच मिनट में घुल जाती हैं और आसपास में आपको कभी नजर नहीं आएंगी, वो मूर्तियां लेनी हो तो कहां पर आए?
बिल्कुल जी। ये हमारा जगह पड़ता है जी जसिया पिंड, जो बड़ी है भोपाल में पड़ता है, लुधियाना में, वो जसिया पिंड है जगह ये सर।
हम्म। हम्म। हाँ।
वो और बाकी यहाँ पे नज़दीक में तरसेम हॉस्पिटल है, उसके बाद एक गुरु नानक एकेडमी है, क्रिकेट एकेडमी, ये लोकेशन है।
हम्म। हम्म।
बाकी हमारा फ़ोन नंबर है, उस पर कॉल करेंगे, हमारे लड़के का फ़ोन नंबर है, वो हमारा लड़का जो भी होगा यहाँ पे वो डील करेगा उनसे।
हम्म। हम्म। हम्म।
आपको कहीं नहीं आप पहुँच पा रहे हैं तो फ़ोन कीजिए आप, वहाँ से आपको लड़का रिसीव कर लेगा।
हम्म। हम्म। तो भैया नंबर भी बता दो एक बार।
अट्ठानवे सात सौ तिरासी चौबीस जीरो छप्पंजा, बिल्कुल अट्ठानवे सात सौ तिरासी चौबीस जीरो छप्पंजा।
हम्म। एक बार। हम्म।
सर देखिए, जो, जो भी आइटम है हमारे पास, जो भी डिजाइन लेके आएंगे सबसे कम रेट में ये हमारा श्री राम मूर्ति आर्ट ये तैयार करके देगा आपको।
हम्म। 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 हम्म।
जो भी चीज़ चाहिए, मूर्ति हो, मंदिर का हो, गेट का हो, कोई भी ऐसा डिजाइन हो, घरों का हो, घरों का जैसे मोल्डिंग है, पिलर का डिजाइन है, कोई घरों में नक्काशी कराना चाहते हैं वो भी हम काम करते हैं, वो भी कम रेट में, सबसे कम रेट में, मार्केट का सबसे कम रेट में।
हम्म। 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 अच्छा। हम्म। अच्छा। हम्म।
बाकी मंदिरों का तो हमारा गीता मंदिर विकास नगर है, तो वो तो हमारा बिल्कुल मशहूर है, वो हमारा घर जैसा हो गया, इतना है।
हम्म। हम्म।
वहाँ पे कुछ भी काम होता है वो हम ही करते हैं वहाँ पे जाके हमारा।
अच्छा, लुधियाने में कहीं से भी आपको ऑर्डर आएगा तो बना दोगे, वो कैसे ऑर्डर करेंगे आपको?
सर कॉन्टैक्ट नंबर है हमारा, हमारा कॉन्टैक्ट का नंबर है, कॉन्टैक्ट कीजिए, उससे आप कहीं भी हैं आपको हम लोकेशन देंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर नहीं भी फिर भी पहुंच रहे हैं तो हमारा लड़का रिसीव करेगा आपको, हमारी जगह पे आपको लेके आएगा।
हम्म। ठीक है। तो भैया गणेश चतुर्थी आ गई और इस बार खास ध्यान रखना कि सतलुज या कोई भी दरिया के पास हमारे देवी देवता ना पड़े रहे। उसके लिए करना क्या है, हमें ऐसे लोगों के पास आना है, ऐसे कलाकारों के पास आना है जो उस मिट्टी की मूर्तियां बनाते हैं जो पाँच मिनट में पिघल जाती हैं। हमने भी देखा, अच्छा लगा। इससे हमारे सनातन धर्म में कहीं ना कहीं जो बेअदबियाँ लोग कहते हो रही है उसमें भी रुकावट आएगी, तो इस चीज़ को ज़रूर पहल दें। कैमरामैन प्रिंस ਦੇ ਨਾਲ the city headlines Jaipur.